हाय I am Shubhra आज बनाएँगे आलू भट्टे की सब्ज़ी बहुत ही आसान तरीके से। यदि कोई भी रेसिपी आपको समझ आ जाती है तो आप उसको बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो आज बनाएँगे इजी वे में आलू भट्टे की सब्ज़ी। फटाफट आलू भट्टे की सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से बनाइए। एक कढ़ाई में डालिए four to five tablespoon mustard oil. यदि अच्छे से गर्म करेंगे तो सरसों तेल की स्मेल भी नहीं आएगी। और सरसों तेल में यदि आलू भट्टे की सब्ज़ी बनाते हैं तो सरसों तेल में बहुत झार होती है, सब्ज़ी बहुत तेज़ बनेगी। सरसों का तेल खाना फ़ायदेमंद भी है और इसमें सब्ज़ी भी बहुत टेस्टी बनती है। अब इसमें डाल दीजिए three to four green chillies, उसको जस्ट स्प्लिट करिए और डालिए। और इसमें डाल दीजिए दो मीडियम साइज़ के टमाटर। जस्ट थोड़ा सा हिला चला लेना है और अब इसमें डालिए आलू भट्टा कटा हुआ। इसकी क्वांटिटी है पाँच मीडियम साइज़ के भट्टे थे और तीन मीडियम साइज़ का आलू, भट्टा थोड़ा ज़्यादा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ two tablespoon ginger garlic paste. अच्छे स्वाद के लिए जिंजर गार्लिक पेस्ट तो ज़रूरी है आलू भट्टे की सब्ज़ी में। अब इसमें डालिए हाफ टेबल स्पून हल्दी और इसमें डालिए one tablespoon red chilli powder और डालिए वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और डालिए हाफ टेबल स्पून गरम मसाला और डाल दीजिए इसमें सॉल्ट टू टेस्ट। सारी चीज़ें एक साथ डालनी है और इसमें डालिए वन कप के करीब पानी। ज़्यादा पानी मत डालिएगा, मीडियम ग्रेवी वाला बना रहे हैं, जस्ट लटपटा सा, तो थोड़ा पानी ही डालना है और मिक्स कर लेंगे। यदि आपको सूखा बनाना है ना तो सूखा भी बन जाता है, भट्टे में अच्छा खासा पानी रहता है तो बन जाता है, लेकिन मैं थोड़ा लटपटा सा बना रही हूँ। और आपको एक आसान तरीका बता रही हूँ कि यदि आप चाहें तो कम टाइम में इस टाइप से सब्जी बना सकते हैं। और तेज़ आंच पे ही इसको ढक के थोड़ी देर तक पकाइए। अच्छे से देखिए बॉईल होने लगा है तो जस्ट इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसको धीमी आंच पे ही ढक के पकाएंगे। पूरा पकाने तक इसको धीमी आंच पे ही पकाना है और ढक के पकाना है। बीच-बीच में हिलाते चलाते रहेंगे, चेक करते रहेंगे। आप देख लीजिए फोर टू फाइव मिनट्स के बाद इसका देखिए टेक्सचर ही बदल गया। टमाटोज़ एकदम सॉफ्ट हो गए हैं तो आप इसको थोड़ा मैश कर लीजिए। आलू भट्टे को अभी मैश करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ टमाटर को मैश कर देंगे, काफ़ी है। मिक्स कर लेने के बाद अच्छे से फिर से इसको धीमी आंच पे ही लगातार ढक के पकाते रहेंगे और तीन से चार मिनट के बाद इसका देखिए कितना अच्छे से पक गया है, मिक्सिंग भी अच्छे से हो रही है। अभी टमाटर एकदम सॉफ्ट होके अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी मिक्स कर लेने के बाद इसको फिर से और चार से पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएँगे और धीमी आंच पे ही पकाएँगे। अच्छे से मिक्सिंग कर लेनी है। भट्टा बहुत सॉफ्ट हो गया है, आलू भी ऑलमोस्ट पक गया है। थोड़ा और पकने के बाद देखिए भट्टे की सब्ज़ी रेडी है। आलू भट्टे की सब्ज़ी तैयार हो गई है। बिल्कुल ऐसे ही बनानी है आपको और बहुत अच्छी बनती है। देखा ना, ज़्यादा तैयारी करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है। यदि आपके पास कम टाइम है और Laziness आ रहा है तो आप ऐसे भी इस सब्ज़ी को बना सकते हैं, बहुत अच्छी बनती है। आप इस तरीके से भी आलू भट्टे की सब्ज़ी बनाएंगे तो स्वाद में कोई कमी नहीं आएगी, बिल्कुल वैसे ही बनेगी जैसे आप बहुत सारी तैयारी के साथ बनाते हैं। बहुत शानदार बनती है ये सब्ज़ी, आप तो खुद ही देख रहे हैं। गार्निश कर लीजिए धनिए के पत्तों से और इसको खाइए फुलके पराठे के साथ और दाल चावल के साथ। बहुत ही टेस्टी और यम्मी सब्ज़ी है।